Hey everyone, welcome to YOUR EDUCATION HUB. आज हम समझेंगे Brogden versus Metropolitan Railway Company case law के बारे में। ये case law acceptance by conduct का एक इलस्ट्रेशन है, इसलिए इस केस के फैक्ट और Held को समझने से पहले हम ये समझेंगे कि acceptance और acceptance by conduct क्या होता है। Indian Contract Act 1872 का Section 2B हमें ये बताता है कि acceptance क्या होता है। ये सेक्शन एक्चुअल में दो टॉपिक्स को डिफाइन करता है। पहला टॉपिक है acceptance और दूसरा टॉपिक है Promise. Acceptance को डिफाइन करते हुए ये सेक्शन ये बताता है कि जिस पर्सन के लिए हमने प्रपोजल बनाया है, अगर वो पर्सन हमारे प्रपोजल के लिए अपनी सहमति यानी अपने एसेंट को अगर Signify करता है, यानी कि वो हमारे प्रपोजल को मानने के लिए तैयार हो जाता है, तो हम कहेंगे कि उस पर्सन ने हमारे प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है। वहीं Promise को डिफाइन करते हुए ये सेक्शन ये बताता है कि ऐसा हर वो प्रपोजल जो एक्सेप्ट हो चुका है हम उसे Promise कहेंगे। मतलब every accepted proposal is a promise. हमने acceptance में ये देखा कि उसमें ये बताया गया है कि कोई भी प्रपोजल तभी एक्सेप्टेड माना जाता है जब जिस पर्सन के लिए प्रपोजल बना है वो अपने एसेंट को Signify करे। इसलिए अब हम ये समझेंगे कि Signify करना क्या होता है। इसमें ये होता है कि एक्सेप्टिंग पार्टी का ऐसा कोई भी कंडक्ट जिससे प्रपोजिंग पार्टी को एक्सेप्टिंग पार्टी का इंटेंशन समझ में आए उसके प्रपोजल के लिए, उसे हम कहेंगे Signify करना। यानी कि ऐसा कोई भी एक्ट जिससे प्रपोजिंग पार्टी को ये पता चल जाता है कि उसका प्रपोजल एक्सेप्ट हो चुका है, ऐसा हर वो कंडक्ट होगा Signify करना। और ये जो Signify करना है ये कोई किसी भी तरह का हो सकता है। ये किसी ऐसे वे से हो सकता है जिस वे को एक्सेप्टिंग पार्टी यूज़ करना चाहती हो, या फिर उसका ऐसा कोई भी कंडक्ट जो कम्युनिकेशन का ही इफेक्ट रखता हो। Signify को हम कह सकते हैं कम्युनिकेशन ऑफ acceptance भी। तो उसका ऐसा कोई भी कंडक्ट जो कम्युनिकेशन का ही इफेक्ट रखे, यानी कि उसका ऐसा करना ये बताए कि हाँ उसने उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया है। इसी, इसी वे को हम कहते हैं acceptance by conduct, जिसे हम आगे और अच्छे से समझेंगे। और Signify का ये explanation section 3 of Indian Contract Act 1872 में दिया गया है। Signify दो टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट टाइप है Express. Express में हम किसी भी प्रपोजल को वर्ड का यूज़ करते हुए एक्सेप्ट करते हैं।
वर्ड का यूज़ हम दो दो तरीके से करते हैं, या अगर हम किसी प्रपोजल को ओरली एक्सेप्ट करते हैं तब, या फिर लेटर के द्वारा या फिर लिख कर एक्सेप्ट करते हैं तो। और दूसरा तरीका होता है Implied. ऐसा कोई भी मीडियम जिसमें वर्ड का यूज़ नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी इससे प्रपोजिंग पार्टी को ये पता चल जाता है कि उसका प्रपोजल एक्सेप्ट हो चुका है, या फिर उसे एक्सेप्टिंग पार्टी के इंटेंशन के बारे में पता चल जाता है, तो ऐसा, ऐसा मीडियम Implied कहलाता है। इसके बारे में Section 9 of Indian Contract Act 1872 में दिया गया है। इसमें बताया गया है कि ऐसा Promise जिसका प्रपोजल या फिर acceptance एक्सप्रेसली बना हो, तो ऐसे Promise को हम Express Promise कहेंगे, या फिर ऐसा Promise जिसका प्रपोजल या फिर acceptance इम्प्लाइडली हो, यानी कि Implied तरीके से बनाया गया हो या किया गया हो, तो ऐसे Promise को हम Implied Promise कहेंगे। इसका मतलब है कि Section 9 ये क्लियरली बताता है कि प्रपोजल और acceptance दोनों ही Express भी हो सकते हैं और Implied भी हो सकते हैं। Section 9 से रिलेटेड एक इलस्ट्रेशन केस भी है जो Upton-on-Severen rural district council versus Powell है। इस केस का वीडियो चैनल पे पहले से ही है, आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि acceptance by conduct क्या होता है। अब हम इस केस के फैक्ट पर चलते हैं। इस केस में जो ब्रॉगडन होता है वो कई सालों से मेट्रोपॉलिटन रेलवे कंपनी को कोल प्रोवाइड कर रहा होता है, लेकिन एक दिन ब्रॉगडन ने इस रेलवे कंपनी को ये सजेस्ट किया कि हमें आगे के डीलिंग्स के लिए अपना एक एग्रीमेंट बनाना चाहिए जिससे हम आगे और लंबे समय तक इस डीलिंग को कंटिन्यू रख सकें, और ब्रोगडन की इस बात को रेलवे कंपनी मान जाती है। इसके बाद दोनों ही पार्टीज़ के एजेंट्स मिलते हैं, बात करते हैं, जिसके बाद जो मेट्रोपॉलिटन का एजेंट होता है वो एक ड्राफ्ट एग्रीमेंट कोल सप्लाइंग के लिए बनाता है। ये एग्रीमेंट बन, बन जाने के बाद वो कंपनी उसे ब्रॉगडन के पास भेज देती है, लेकिन जब इस, अ, ड्राफ्ट एग्रीमेंट को ब्रॉगडन के पास भेजा जाता है तब इसमें बहुत सारे ब्लैंक्स होते हैं। इन ब्लैंक्स के साथ जब वो एग्रीमेंट ब्रॉगडन तक पहुंचता है तो ब्रॉगडन उन ब्लैंक जो स्पेसेस हैं उन्हें भर देता है, और इन स्पेसेस को भरने के साथ-साथ ब्रॉगडन इसमें एक आर्बिट्रेटर का नाम भी मेंशन करता है। आर्बिट्रेटर वो होता है जो फ्यूचर में इन दोनों के बीच अराइज होने वाले किसी भी इश्यू को क्लियर करेगा।
जब ब्रॉगडन इन ब्लैंक्स को भर देता है तो फिर वो इसे वापस कंपनी को भेज देता है। कंपनी को जब यह ड्राफ्ट एग्रीमेंट मिलता है तो कंपनी इस एग्रीमेंट को अपने पास रख लेती है, लेकिन वो ब्रॉकटन से ऐसा कोई भी कम्युनिकेशन नहीं करती है कि ब्रॉकटन ने उसमें जो चीज़ें भरी हैं उसे वो चीज़ें एक्सेप्टेड हैं या नहीं, उसे ये प्रपोज़ल एक्सेप्ट है या नहीं, ऐसा कोई भी कम्युनिकेशन दोनों के बीच नहीं होता। फिर उस लेकिन आगे जब ये जब इनकी डीलिंग होती है तब ये लोग इस डीलिंग को न्यू एग्रीमेंट के टर्म्स पर ही करते हैं। और जब भी इन दोनों के बीच में कोई भी डिस्प्यूट अराइज होता है तो ये उस डिस्प्यूट को उस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग ही क्लियर करते हैं। लेकिन एक दिन इनके बीच में कुछ बड़ा डिस्प्यूट अराइज हुआ, जिसके बाद ब्रॉकटन ने उस एग्रीमेंट को मानने से मना कर दिया, जिसके बाद ये केस कोर्ट में गया और कोर्ट में ये क्वेश्चन अराइज हुआ कि क्या यहाँ पर कोई भी बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट है। तो कोर्ट का हेल्ड था कि हाँ, यहाँ एक बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट है। और ऐसा हेल्ड क्यों था ये हम कुछ पॉइंट्स में समझेंगे। कोर्ट ने कहा, by sending the draft agreement to plaintiff defendant made a proposal, यानी कि जब उस कंपनी ने उस ड्राफ्ट एग्रीमेंट को ब्रॉगडन को भेजा तो उसने ब्रॉगडन को प्रपोजल दिया और वो प्रपोजल था कि हम चाहते हैं आप हमें कोल सप्लाई करें। और जब वो ड्राफ्ट एग्रीमेंट ब्रॉगडन को मिला और ब्रॉगडन ने उस एग्रीमेंट के ब्लैंक स्पेसेस को भरा, उस वक्त ब्रॉगडन ने उस कंपनी को काउंटर ऑफर दिया। काउंटर ऑफर वो होता है कि अगर कोई हमसे कहता है कि हम आपको कोई चीज़ 500 रुपीज़ में बेचना चाहते हैं और हम कहते हैं कि नहीं हम इसे 400 में लेंगे, तो ये होता है काउंटर ऑफर, जिसे हम बार्गेनिंग भी कह सकते हैं। तो उस ब्लैंक स्पेसेस को भरकर ब्रॉगडन ने कंपनी को काउंटर ऑफर दिया और ड्राफ्ट एग्रीमेंट को रिसीव करने के बाद कंपनी ने जब उसे अपने पास रख लिया तो इसने इससे कंपनी ने ये दिखाया कि उसे ये प्रपोजल यानी कि काउंटर ऑफर एक्सेप्टेड है, स्वीकार है, यानी कि उसने यहाँ अपनी मेंटल acceptance को शो किया। लेकिन क्योंकि उसने ऐसा कोई भी कम्युनिकेशन नहीं किया इसलिए यहाँ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट अराइज नहीं हुआ है। लेकिन जब दोनों ने इस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग न्यू टर्म्स पर अपनी कोल की सप्लाइंग जारी रखी और अपने डिस्प्यूट के क्लियरेंस के लिए इस एग्रीमेंट का सहारा लिया, तब इन्होंने ये बात अपने कंडक्ट से दिखा दी कि उन्हें ये काउंटर प्रपोजल एक्सेप्टेड है, यानी कि उन्हें ये काउंटर प्रपोजल स्वीकार है। इसलिए यहाँ पर एक बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट है।
और यहाँ पे एक प्रिंसिपल होता है कि कोई भी प्रपोजल तभी एक्सेप्टेड माना जाएगा जब वहाँ कोई ओवर्ट एक्ट या फिर एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशन होगा, यानी कि केवल मेंटल डिटर्मिनेशन, यानी कि अपने मन में केवल किसी प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेना ही इनफ नहीं है जब तक कि हम उसे Signify नहीं करते। फिर या तो हम उसे एक्सप्रेसली यानी कि वर्ड का यूज़ करते हुए Signify करें या फिर इम्प्लाइडली यानी कि अपने कंडक्ट से Signify करें। अब हम इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। Another example of acceptance of conduct is general offer. General offer जिसमें ऑफर्स वर्ल्ड एट लार्ज के लिए बनते हैं और ऐसे सिचुएशंस में कम्युनिकेशन ऑफ acceptance पॉसिबल नहीं होता है। तो यहाँ पे ऐसे किसी भी General Offer को एक्सेप्ट करने के लिए केवल उसके जो कंडीशंस है उसको परफॉर्म कर देना ही इनफ होता है। इसे कहेंगे हम acceptance of conduct. इसके बारे में Indian Contract Act 1872 के Section 8 में बताया गया है और इससे रिलेटेड एक केस भी है Har Bhajan Lal वर्सेस Har Charan Lal, जो चैनल पे पहले से है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। और जो पोजीशन और जो Held Brogden versus Metropolitan में है, India में भी सेम कंडीशन ही है। आई होप कि आपको ये केस अच्छे से समझ में आ गया होगा। If you like this video then, then subscribe to YOUR EDUCATION HUB and share this video with your friends. Thank you for watching.